देखिए, त्याग पत्र विधायकों ने दिए, बानवे विधायकों ने दिए, ये नौटंकी चली और उसके बाद हम, मैंने तीन बार पत्र लिखा, एक बार माननीय प्रतिपक्ष के नेता की अगुवाई में हमारा शिष्टमंडल उनसे मिला और हमने निर्णय, हमने कहा उनको कि आपके पास 106 में से बानवे विधायकों के त्यागपत्र लंबित है, राजस्थान का अवाम चिंतित है कि सरकार का बहुमत है या नहीं, आप इन पर निर्णय करें। जब माननीय अध्यक्ष जी ने निर्णय नहीं किया तो व्यथित होकर मैंने माननीय उच्च न्यायालय के अंदर की खंडपीठ के सामने पीआईएल लगाई। मेरी पीआईएल पर उच्च न्यायालय ने नोटिस जारी किया और अब 2 जनवरी को जब नोटिस तामील होने के पश्चात पुनः मुख्य न्यायाधीश के समक्ष सुनवाई के लिए लंबित था, उस समय अचानक क्योंकि जवाब देते बन नहीं रहा था, इसलिए त्यागपत्र वापस लेने की नौटंकी फिर रची जा रही है। मैंने अब ये सिद्ध हो गया कि त्यागपत्र स्वेच्छा से दिए थे। त्यागपत्र स्वेच्छा से देने के बाद तीन महीने तक उस पर निर्णय नहीं होना और तीन महीने तक सारे पक्ष, वेतन और उपलब्धियों का का लाभ उठा उठाना और मंत्रिमंडल के सदस्यों द्वारा मंत्रिमंडल में बैठ के निर्णय करना, इन सारी बातों को लेकर मैं कल भी परसों भी विधान उच्च न्यायालय में कहूँगा और निश्चित तौर पर ये प्रजातंत्र के साथ मजाक है, ये संविधान का मखौल है। आज कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद बोना नजर आया मुख्यमंत्री जी को और मुख्यमंत्री जी का पद उनका बना रहे, इसलिए उन्होंने अपने आला कमान के दूतों का अनादर करते हुए जिस प्रकार की नौटंकी करवाई है, ये राजस्थान की जनता ने देखा देखी है और ये इस Congress को महंगी पड़ेगी।